यह बजेट अर्थ ववस्ता को मजबूती देने के साथ ही सामान्य मानवी के लिए अनेक नए अवसर बनाएगा यह बजेट more infrastructure, more investment, more growth और more jobs की नई संभावनाओं से भराव हुआ है और एक नया क्षेत्र और खुला है और वो है green jobs का यह बजेट तत्कालिन आवशक्ताओं का भी समाधान करता है और देश के युवाओं के उजवल भविश को भी सुनिश्चित करता है यह पिछले कुछ गंटों से देख रहा हूँ जिस प्रकार से इस बजेट का हर क्षेत्र में स्वागत हुआ है सामान्य मानवी की जो सकारात्मक प्रतिक्रिया आई है उसने जन्ता जन्रादन की सेवा का हमारा उत्सा अनेक गुना बढ़ा दिया है जीवन के हर क्षेत्र में आधुनिकता आए टेक्नोलोजी आए जैसे किसान ड्रॉन हो बंदे भारा ट्रेन हो डिजिटल करेंसी हो बैंकिंग के क्षेत्र में डिजिटल युनिट्स हो फाइविसीज सर्विसीज का रोल आउट हो नेशनल हेल्थ के लिए डिजिटल इकोसिस्टिम हो इनका लाब हमारे युवा हमारे मध्यमबर्ग गरीब दलीद पिछडे यह समी वर्गों को मिलेगा इस बजेट का एक महत्वक्रण पहलू है गरीब का कल्यान हर गरीब के पास पक्ता घर हो नल से जल आता हो उसके पास साउचाले हो गैस की सुविदा हो इन सभी पर विशेश ध्यान दिया गया है इसके साथ ही आधुनिक इंटरनेट कनेक्टिविटी पर भी उतना ही जोर है जो भारत के पहड़ी छेत्र है हिमालय का पूरा पट्टा जहां जीवन आसान बने वहां से पलायन ना हो इसे ध्यान में रखते विए भी नई गोशना की गई है हिमाचल, उत्राखन, जमु किश्मीर, नौर्स इस्ट ऐसे एक छेत्रों के लिए पहली बार देश्ट में परवत माला योजना शुरू की जा रही है ये योजना पहड़ों पर ट्रांस्पोर्टेशन और कनेक्टिविटी की आधुनिक ववस्ता का निर्मान करेगी और इससे हमारे देश के जो सीमावर्ति गाउं है, बौर्डर के गाउं है, जिसका वाइबरंट होना जरूरी है जो देश की सिकूरिटी के लिए भी आवश्क्ता है, उसको भी बहुत बड़ी ताकत मिलेगी भारत के कोटी कोटी जनों की आस्ता, मा गंगा की सफाई के साथ साथ किसानों के कल्यान के लिए एक महत्वपुर्ण कदम उठाया गया है उत्तराखन, उत्तरप्रदेश, जारखन, बिहार, पस्चिम्मगा, इन राज्यों में गंगा किनारे नेचुरल फार्मिंग को पोट्सान दिया जाएगा इससे मा गंगा की सफाई का जो अभियान है, उसमें मा गंगा को केमिकल मुक्त करने में भी बहुत मड़ी मदद मिलेगी, बजेट के प्रावधाम यह सुनिश्चित करने वाले हैं कि क्रशी लावप्रद हो, इसमें नए आवसर हो, नए एग्रिकल्चर स्टार्ट अप्स को प्रोसान देने के लिए विशेश फंड हो, या फिर फूर्ड प्रोसेसिंग उद्योग के लिए नया पैकेज, इससे किसानों की आए बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी, मस्पी खरीद के माध्यम से किसानों के खाते में सवा दो लाग करोड रुपे से भी जादा सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं। कोरोना काल में, मसमी यानि हमारे छोटे उद्योगों के मदद और उनकी सुरक्षा के लिए देश ने लगातार अनेक निर्ड़े लिए थे, अनेक प्रकार की मदद पहुचाई थी, इस बजेट में क्रेडिट गारंटी में रिकॉर्ड वुर्द्धी के साथ ही कई नई योजनाओं का एलान किया गया है। डिफेंस के कैपिटल बजेट का 68% डोमेस्टीक इंडिस्ट्री को रिजर्व करने का भी बड़ा लाब भारत के मसमी सेक्टर को मिलेगा। ये आत्मन दिर्भात्ता की तरफ बहुत बड़ा मजबूत कदम है। साड़े साथ लाग करोड रुपिय के पप्लिक इन्वेस्टमेंट से अर्थ बबस्ता को नई गती के साथ ही छोटे और अन्य उद्योगों के लिए नए अवसर भी बनेंगे। मैं वित्नमंत्री, निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को इस पीपल फ्रेंडली और प्रोग्रेसिव बजेट के लिए बहुत-बहुत बधाई देता हूं। कल भारतिय जनता पार्टी ने मुझे सुबह ग्यारा बजे बजेट और आत्मनिर भर वारत विशेपर बात करने के लिए निमंत्रित किया है। कल ग्यारा बजेट मैं बजेट के इस विशेपर विस्तार से बात करूंगा। आज इतना काफी है।